Hello students, hi, welcome back to my channel learning with Divya. जैसा कि आप सभी को पता है, जो आपने एग्जाम दिया था सात अगस्त को UPTGT का home science का, उसके answer key आ चुकी है और आप लोग उससे मैच कर सकते हैं और आपको उसका यहाँ पर विश्लेषण करने के लिए मैंने बुलाया, इसलिए मैंने answer key को जस्टिफाई नहीं किया था, क्योंकि फिर क्या होता है, मैंने एक टाइम answer key जस्टिफाई की थी तो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे मैम ये गलत है, इसका आंसर ये होना चाहिए, इसका आंसर वो होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो लगाया वो वो मानते हैं। अब जब answer key आ गई है तो ठीक रहता है, तब मतलब उसको एनालिसिस करवा सकते हैं। तो मेरे को जो यहाँ पे मुझे तीन चार क्वेश्चन गलत लगे हैं, मैंने उन्हीं को इंक्लूड किया है और मैं बात करती हूँ, वो चारों के आंसर मुझे गलत लग रहे हैं, मैं आपसे बात कर लेती हूँ। उन्होंने आयोग ने तो इसका आंसर भी प्रोवाइड करा दिया है। जैसे पहला क्वेश्चन तो यही है, मुझे ये बिल्कुल गलत लगा। इन्होंने इसका आंसर जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन कार्य करता है, इन्होंने बोल दिया है कि मदर एंड चाइल्ड के लिए वर्क करता है, जबकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है आपके जन समुदाय के लिए काम करता है। हमने यही पढ़ा है, जन समुदाय मतलब हर एक व्यक्ति के लिए काम करता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जन स्वास्थ्य की रक्षा की बात करता है। हमने कहाँ पढ़ा है वो केवल माता और शिशु के लिए काम करता है। माता और शिशु के लिए तो आपके आईसीडीएस काम करता है, वो भी जीरो से छः साल के बच्चे के लिए काम करता है। यूनिसेफ आपके बच्चों के लिए काम करता है, मदर्स भी उनके इंक्लूड हो जाती हैं। लेकिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन केवल और केवल माता बच्चे के लिए काम नहीं करता। इन्होंने आंसर पकड़ा दिया है माता और शिशु के लिए, जो कि मेरे अकॉर्डिंग मुझे गलत लग रहा है। मुझे इसमें उपरोक्त सभी लग रहे हैं कि वो कि निरोग व्यक्ति, निरोग व्यक्ति का मतलब ये नहीं कि किसी को रोग हो तभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन आपके लिए वर्क करेगा। डब्ल्यू एच ओ इस भी बात का भी ध्यान रखता है कि कोई डिजीज पेंडेमिक ना होने पाए, अदर कंट्रीज में बड़े एरियाज में ना फैलने पाए, जो लोग हेल्दी हैं उन तक कोई इन्फेक्शन ना पहुंचने पाए। वो समुदाय के लिए भी वर्क करता है, कम्युनिटी, जन समुदाय, जन स्वास्थ्य तो हम पढ़ते ही हैं भाई। डब्ल्यू एच ओ जन स्वास्थ्य की रक्षा की बात करता है, सिर्फ और सिर्फ माता शिशु की बात वो कब करता है जन समुदाय, वो सॉरी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इन्होंने इसका आंसर दे दिया मदर एंड चाइल्ड। अब यही जो है, यहीं पर जो है बच्चों के मार्क्स भी कटे होंगे। कुछ ने तो माता शिशु लगाया होगा, वो बहुत खुश होंगे, कुछ ने सभी लगाया होगा जैसे मैंने सोचा है वैसा सोच के तो वो दुखी होंगे। यहीं पर जो है आपके प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है ना, अब उन्होंने क्या आंसर मान लिया आयोग ने, वो इतनी ईजिली, मैं तो पहले ही जानती थी कि दस से पंद्रह क्वेश्चन आप लेके चलिए कि वो गलत ही बताते हैं, ठीक है। तो ये मुझे लग रहा था, लेकिन चलिए ठीक है, अब उन्होंने माता शिशु माना है, लेकिन जिन बच्चों को अभी लग रहा है जैसे मुझे लग रहा है तो वो ऑब्जेक्शन कर सकते हैं इस पर। मुझे ये माता शिशु नहीं लगता, क्योंकि वो जन स्वास्थ्य की बात करता है, केवल माता शिशु की बात नहीं करता वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इन्होंने तीन क्वेश्चन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से पूछे हैं, जिसमें दो के आंसर तो बिल्कुल गलत दिए हैं। इन्होंने एक क्वेश्चन ये पूछा है, भाई स्वास्थ्य सेवाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने चाहिए। जैसे इन्होंने हेल्थ गाइड मान लिया, अगर आप हेल्थ गाइड मानना है तो इसके अकॉर्डिंग फिर स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या करता है?
हेल्थ वर्कर का क्या काम होता है? ऐसे तो फिर डॉक्टर भी होना चाहिए। अगर हेल्थ गाइड आंसर है तो फिर चिकित्सक भी होना चाहिए, डॉक्टर भी होना चाहिए। भाई डॉक्टर्स भी तो अपॉइंट किए जाते हैं, हाँ, डॉक्टर्स भी तो जाते हैं लोगों का गांव में जो है परीक्षण करने के लिए, टेस्ट करने के लिए। तो ऐसा तो फिर ऑल ऑफ द अबव होना चाहिए, लेकिन पता नहीं किस हिसाब से इन्होंने हेल्थ गाइड को आंसर मान लिया है। जबकि स्वास्थ्य सेवाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए जब हम एक्सटेंशन की बात करते हैं तो जैसे एक्सटेंशन वर्कर होते हैं ऐसे ही हेल्थ वर्कर होते हैं। तो इसमें आंसर हेल्थ वर्कर होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने हेल्थ गाइड आंसर दे दिया। आई थिंक मुझे तो अभी जो बच्चों ने जो पीडीएफ भेजे हैं उसमें बहुत किसी ने कोई भेज दिया है, किसी ने कोई भेज दिया है। मैंने बड़ी मुश्किल से ये क्वेश्चंस जो है बच्चों की फोटोकॉपी से निकाले हैं। तो ये जो है मुझे लगा ये भी गलत है मेरे अकॉर्डिंग। तो फिर इसमें अगर आप ऐसे मानना है तो ऑल ऑफ द अबव होना चाहिए, नहीं तो हेल्थ वर्कर होना चाहिए। हेल्थ गाइड कहाँ से इसका आंसर हो गया? गाइड तो वो होते हैं जो कोई किसी को दिशा देते हैं, गाइड पहुंचाते हैं, लेकिन स्वास्थ्य सेवाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए तो स्वास्थ्य कार्यकर्ता होते हैं। गाइड तो वो होता है जैसे आप जाते हैं कि भाई मैं गाइड मिल गया, वो बता रहा है कि ताजमहल किसने बनवाया, ताजमहल किसने ये किया। तो अगर इस तरीके से देखें तो फिर तीनों होने चाहिए ऑप्शंस, लेकिन इन्होंने हेल्थ गाइड माना है। यही प्रॉब्लम होती है, दस से पंद्रह क्वेश्चंस के आंसर हमेशा विभाग डिपार्टमेंट पता नहीं उल्टे सीधे देता है, जिस बच्चे से, जिस वजह से बच्चों का डाउन हो जाता है, मोराल डाउन हो जाता है, उनके मार्क्स डाउन हो जाते हैं, क्योंकि वो अलग तरीके से सोचते हैं, विभाग अलग तरीके से सोचता है। झाड़ू लगाना, अब झाड़ू लगाने को इन्होंने शायद कठिन काम बता दिया है, मैंने देखा कठिन कार्य बता दिया। झाड़ू लगाना कठिन काम कहाँ से हो गया? ईंटें ढोना कठिन काम हो सकता है, बिल्डिंग बनाना कठिन काम हो सकता है, झाड़ू लगाना तो हल्के कार्य में आना है, या आप सामान्य कार्य मान सकते हैं उसे हल्का काम मान सकते हैं, या कठिन काम मान दिया झाड़ू लगाना। तो एक ये भी मुझे बहुत ज़्यादा जो है आपके मतलब अजीब सा क्वेश्चन लगा कि आंसर ही इसको अलग दिया है। हल्का काम लगाया होगा बहुत बच्चों ने, सामान्य काम लगाया होगा, मॉडरेट वर्क लगाया होगा, और इन्होंने जो है उसको कठिन काम बता दिया झाड़ू लगाने को। मतलब बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट किया है आप लोगों में। तो ये मुझे जो तीन चार क्वेश्चन लगे हैं मैं बस वही आपके सामने लेकर के आई हूँ। अब जैसे मैंने आपको कोलेसिस्टोकाइनिन पढ़ाया था, कुछ बच्चे तो अभी भी मुझसे पूछ रहे थे मैम एग्जाम में ये हो रहा था कि कोई कह रहा था ये है कोई क्या, मतलब मैंने तो आपको 90% टॉपिक्स करवा दिए थे। ग्लाइकोलिसिस वाला करवाया था जिससे क्वेश्चन आया, ग्लूकोज पायरुविक एसिड में बदलता है, कोलेसिस्टोकाइनिन आया, ब्लड में शुगर की मात्रा पूछी गई थी 80 टू 120 मिलीमीटर वाली, वो आपको बताई। आपको मैंने यार्न ट्विस्टिंग, धागे की ऐंठन, धागे का सब कुछ पढ़ा दिया था, मतलब 90% सिलेबस कंप्लीट करवाया था। कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे आठ दस जो अजीब हैं और उन्होंने उसके अजीब ही आंसर पकड़ा दिए, लेकिन ये तो सब हमने बात करी थी, डब्ल्यू एच ओ वाली बात भी हमने करी थी और आपके ये स्वास्थ्य सेवाओं वाली बात भी करी थी, और आपको मैंने स्कीम्स भी कराई थी। एक वीडियो मैंने पहले भी डाला था 1960 से लेकर के 2011 तक की आप स्कीम्स याद कर लो, पूरा प्रॉपर वे में याद कराया था, और अभी लेटेस्ट भी मैंने डाला था, वहाँ से आपके क्वेश्चंस आए हैं। चलिए एक क्वेश्चन ये है भाई, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई? बच्चा बच्चा जानता है कि 1948 में स्थापना हुई थी, आंसर दे दिया आई थिंक 1940 आंसर दे दिया।
अब इन्होंने तो आंसर भी पकड़ा दिया है आपको 1940। तो ये है मुझे, मुझे जो है लगता है, मतलब मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये क्वेश्चंस बिल्कुल सीधे डायरेक्ट आप इस पे ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। मुझे तो ये चारों ही क्वेश्चन डायरेक्ट ऑब्जेक्शन वाले लगे हैं। आप कीजिए, आप आपत्ति दे सकते हैं, मैं नहीं दे सकती क्योंकि मैंने एग्जाम नहीं दिया है। आप दीजिए, आप आपत्ति दे सकते हैं बिल्कुल, और डायरेक्ट आप जाके बात कीजिए कि भैया ये क्या है, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 1948 में हुई है। आप लोग के पास 3 दिन का टाइम है क्लेम करने का, आप आराम से कर लीजिए। और भी अगर क्वेश्चंस आपको लगते हो जिसमें बहुत सारा डाउट हो तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर, और मैं क्या कह रही थी, इसके अलावा हम जो है बात करेंगे आपके पीजीटी के बच्चों के लिए। एक मुझे ध्यान है उसमें आपके प्रसव वाला पूछा है, तो मैंने आपको टाइप्स ऑफ बर्थ लास्ट ही पढ़ाए हैं। मतलब मुझे तो इतनी खुशी हो रही थी पेपर देख के कि मैंने लास्ट, मतलब जो जो मैंने आपको रिवाइज कराया है, बीमारी से कितने क्वेश्चन पूछे हैं, मैं आपको तमाम क्वेश्चन बीमारी से करा चुकी हूँ। 100 प्रश्न बीमारियों से कराए थे मैंने आपको। इसके अलावा मैंने आपको जो है बीमारी से संबंधित और भी बहुत सारे क्वेश्चंस कराए थे स्टूडेंट्स, तमाम रोग से संबंधित बहुत क्वेश्चन, मतलब बहुत सारा सिलेबस आया। तो देखिए, एक तो आप लोग ये जज कर लीजिए कि अब आपको टू दी पॉइंट पढ़ना है या आपको लंबे लंबे सेशंस पसंद हैं। मैं तो टाइम को बहुत प्रीशियस मानती हूँ, समय मेरे लिए बहुत अनमोल है। आई थिंक एक निखिल डॉर्सी वाला भी आया है, वो भी मैंने क्लियर किया है मानवीय अमानवीय साधन में कि ग्रॉस कैंडल ने किसको माना है, निखिल डॉर्सी ने किसको माना है, और क्वेश्चंस के साथ मैंने सॉल्व करवाया था। एक आपके वर्क सिंप्लीफिकेशन से भी क्वेश्चन था, वर्क सिंप्लीफिकेशन की टेक्निक्स मैंने आपको कराई है कि फॉर्मल कौन सी, इनफॉर्मल कौन सी है, उसमें होता क्या क्या है। तो आप लोग टू द पॉइंट पढ़िए, सही से पढ़िए, और जो आंसर्स आपको गलत लग रहे हैं उन्हें आप डायरेक्ट क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। तो क्लेम कीजिए, परेशान मत होइएगा बिल्कुल भी। देखिए, अब टेंशन लेने से कुछ नहीं होगा, एग्जाम तो दोबारा नहीं हो जाएगा, नेक्स्ट टाइम के लिए बेटर के लिए आप ट्राई कीजिए। लेकिन हाँ, जो क्वेश्चंस गलत हैं, जैसे डब्ल्यू एच ओ वाला बिल्कुल गलत है, झाड़ू लगाने वाला बिल्कुल गलत है, ये भी मुझे बिल्कुल गलत लगता है, और ये क्वेश्चन भी मुझे बिल्कुल गलत लगता है। According to the my exam point of view तो इसमें ऑल ऑफ द अबव होना चाहिए, नहीं तो हेल्थ वर्कर ही होना चाहिए। हेल्थ गाइड जैसे कुछ नहीं होता, हेल्थ वर्कर्स होते हैं, जैसे आप एक्सटेंशन वर्कर मानते हैं तो हेल्थ वर्कर्स होते हैं, ठीक है। तो आप लोग कर सकते हैं ऑब्जेक्शंस, और देखिए फिर कितना मानता है विभाग, क्या करता है, कितनी मेरिट जाती है, किन बच्चों का होता है। और कोई बात नहीं, निराश ना होइएगा आप लोग, जो है मतलब ट्राई करते रहिए, ठीक है। डीमोटिवेट मत होइएगा, निराश मत होइएगा, ट्राई करते रहिएगा। और मैं चैनल पर फिर से बिल्कुल स्टार्ट कराऊंगी, ज़ीरो लेवल से स्टार्ट कराऊंगी, एक एक और छोटे छोटे डेप्थ में जाके आपको पढ़ाऊंगी, एक एक प्रोसेस को पढ़ाऊंगी और टू दी पॉइंट पढ़ाऊंगी, क्योंकि मुझे पता है समय की क्या कीमत होती है। चार चार पाँच पाँच घंटे के लेक्चर्स देने से कुछ नहीं होता, सिर्फ टू दी पॉइंट पढ़ने से हम बात कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं स्टूडेंट्स, और आप लोग भी अपना ध्यान रखिए। पीजीटी के लिए मैं तुरंत क्लास स्टार्ट करने वाली हूँ। एक्चुअली मैं बाहर चली गई थी और मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई है, लेकिन मैं पीजीटी के लिए क्लासेस स्टार्ट करूँगी बहुत जल्दी। उनका एग्जाम है, वो बिल्कुल भी परेशान ना हो, फुल सिलेबस रिवाइज हो जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक आप लोग देखिए कितना किसका स्कोर रहा है वो भी बताइए, और जिस जिस क्वेश्चन पर आपको ऑब्जेक्शन है वो आप कर सकते हैं। Okay, bye students.